वक्त से हारा या जीता नहीं जाता किवल सीखा जाता है मैनत सीडियों की तरह होती है और भाग ये लिफ्ट की तरह लिफ्ट तो बंद हो सकती है लेकिन सीडियां हमेशा उचाईयों की तरफ ले जाती है भगवान के लिए हम जो कुछ भी करते हैं वो भगती है हमें सारी भौतिक इच्छाओं को खत्म करना है हमारी बस एक ही इच्छाओं नीच चाहिए कि हम भगवान के दास कैसे बने विचारों को पढ़कर बदलाओ नहीं आता विचारों पर चलकर ही बदलाओ आता है दूसरों को दुख देकर धर्म का उलंगन करके और अपना अपमान कराकर पाया हुआ धन व्यक्ति को सुखी नहीं कर सकता अपने मन को इस तरह से प्रतिक्छन देकी वो भौतिक दुखों से खुद को मुक्त कर सके जो की संसारिक आकर्शन से उत्पन्न होते हैं कुछ पा लेना जीत नहीं और कुछ खो देना हार नहीं केवल समय का प्रभाव है और परिवर्तन तो संसार का नियम है संका का कोई इलाज नहीं चरित्र का कोई प्रमान नहीं मौन से अच्छा कोई साधन नहीं और सब्द सतीखा कोई बान नहीं यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है कि तुम भगवान या भागय को दोज़ दो मन को इतना मजबूत बनाओ कि किसी के भी किसी भी वहार से मन की संति भंग ना हो पाए वक्त हमेशा किसी एक का नहीं रहता यदि आज तुम किसी को रुलाओगे यकीनन वक्त एक दिन आपको रुलाएगा जो भैक्ति संकल्पे के साथ नियमों का पालन करते हुए अपनी साहता खुद करते हैं भगवान भी उनकी ही साहता करते हैं परिवर्दन संचार का नियम है इसलिए जो पीछे छुट गया उसका सोक मनाने की जगह जो आपके पास है उसका आनन्द उधाना सिखिए इसी तरह के मोटिवेशनल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वेल आइकन को प्रेस करका ओल पे किलिक कर लिजे धर्नमात दोस्तों सब्सक्राइब कर लिजे